हेलो दोस्तों, नमस्कार, गुड मॉर्निंग। सभी माताओं भाई बहनों को राम राम। कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ आप लोग बहुत बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। हमारे न्यू व्लॉग में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। जितने साथी हमारे वीडियोज़ को देख रहे हैं, ईश्वर से प्रार्थना है सारे साथी स्वस्थ रहें, मस्त रहें, अपने जीवन में यूं ही आगे बढ़ते रहें, तरक्की करते रहें। तो दोस्तों ये है पाँच बजे का सुबह का टाइम है और ये भूखी हो गई हैं, तो सुबह सुबह उठ गई हैं और इनको यहाँ बांधा जाता है। अभी छः सात आठ दिन यहीं पर बांधा जाएगा घर में। तो बहुत ज़्यादा जहाँ पर बांधा जाता है इनको तो वहाँ पर ये बहुत खुथल फुथल कर देती हैं। और ये जो है सोच रहे हैं हमको खोलें और बाहर लेके चलें क्योंकि इनके भूख लगी है। सारी रात भाई हो जाता है तो भूख तो लगेगी ही। तो सुबह से ही चार बजे से ही बहुत उछल कूद करने लगती हैं, चिल्लाने लगती हैं कि भूख यानी लगती है तो चिल्लाती हैं। तो यहाँ पर हम लगा रहे हैं झाड़ू और झाड़ू लग जाए फिर उसके बाद में बनाएंगे खाना। तो अभी इधर उधर लगा रहे हैं, हम सोच रहे हैं कि बाहर जब इनको लगाया जाएगा तभी बाहर ले चलेंगे, तो बाहर बांधेंगे उसके बाद में। और फिर झाड़ू वगैरह लगाने के बाद में, नहाने के बाद में फिर आ गए हैं रसोई में। और यहाँ पर ये दूध जो है भैंस भी लग गई थी और जो है ये दूध वही खीस बना रहे हैं, आप लोग खीस बोल। और इनमें जो है इनके दूध में ज़्यादा ये रोड़े टाइप में नहीं होता है, बस एक दो दिन हुआ और ये फिर आज जो बिल्कुल नहीं हुआ था तो फिर हमने कहा इसमें जो है गुड़ डाल देंगे तो ये खीस बन जाएगा, नहीं तो फिर ये दूध ही रह जाएगा। तो वो बन चुका है। उसके बाद में हम यहाँ पर जो है कढ़ाई चढ़ा दिया है सब्ज़ी बनाने के लिए, तो आलू भी छील के रख लिया है और मसाला भी पीस लिया था हमने। और फिर उसके बाद में सब्ज़ी छौंकने के बाद में आ गए हैं बाबू को तैयार करने, क्योंकि इनको देर हो रही है और आटा भी हमने लगा के रख दिया है और इनको तैयार कर देते हैं। उसके बाद में पराठा सेंक देंगे, इनका टिफ़िन तैयार कर देंगे, फिर ये चले जाएंगे स्कूल और उसके बाद में फिर उनका टिफ़िन तैयार करेंगे। तो पहले इनको ही रेडी कर देते हैं। और उसके बाद में जो है दोस्तों बाबू को तैयार करने के बाद में फिर कोई वीडियो हमने नहीं शूट किया, क्योंकि इतनी जल्दी मची थी कि अब बहुत ज़्यादा काम वैसे भी बढ़ गया है। भैंस यानी कि उनको भी देखना है, उनकी दाल वगैरह दलिया सारा कुछ पकाना होता है, तो साथ साथ में दूध भी हम सोचते हैं पका दें, तो जैसे कि सारा दिन के लिए निकल जाएंगे तो पका दें, ठंडा कर दें तो सभी लोग खा लेंगे। खाने के साथ में वैसे भी अभी नहीं खाया जाएगा जब तक इसकी दूध पूजन नहीं हो जाएगा।
तो खाना खाने के बाद में थोड़ी देर बाद खाया जाता है तो फिर हम वही पका देते हैं तो और ज़्यादा काम बढ़ गया है। तो फिर हमने कोई वीडियो नहीं शूट किया था खाने की, फिर बनाने के बाद में सारा काम करने के बाद में आ गए हैं और यहाँ पर जो है बहुत ज़्यादा काई लगी थी बारिश की वजह से और अभी भी मौसम ख़राब चल रहा है, लेकिन हमने कहा चलो साफ़ ही कर देते हैं। तो आंगन साफ़ कर दिया है और हमने दाल पकने के लिए रख दिया है, वो दाल पक रही है भैंस के लिए। और बाकी हम इधर अपना काम भी करते जा रहे हैं। तो यहाँ पर काई हमने जीने की छुड़ा दिया है और आंगन भी साफ़ हो गया है और रह गया था नमक। आज बादल बहुत तेज़ है, लेकिन हमने कहा चलो नमक धुल के रख देते हैं, सूख जाएगा। नहीं आज सूख पाएगा तो कल, लेकिन सूख गया था। तो इसको जीने पे रख देंगे, हल्की धूप वगैरह निकलेगी या हवा भी लग जाएगी तभी सूख जाएगा। तो यहाँ पर देखिए, और ये बाल्टी जो है हमने मांस के दोबारा से पानी इसमें भर के रख दिया है। और ये दाल अभी पक रही है तो ये पकती रहेगी ऐसे ही धीरे धीरे।
दोस्तों सुबह के काम हो गए हैं और आंगन भी साफ़ कर दिया है, बर्तन भी धुल दिए हैं, खाना तो बन ही गया था। तो शाम को बनाना है, आज कुछ हल्का फुल्का बना लेंगे। तो हमने सोचा आ, किचन भी काफ़ी दिनों से लिपाई नहीं किया है, तो रसोई को हम जो है लिपाई पुताई कर देते हैं। और हमारे यहाँ दोस्तों पितर पक्ष नहीं मनाए जाते हैं, क्योंकि हमारी मम्मी नहीं मनाती हैं तो भी हम भी नहीं मनाते। हमारे यहाँ हम क्या नया नया करें, तो इस वजह से हम भी नहीं कुछ करते हैं। तो हमारे यहाँ हर रोज़ की तरह ये पंद्रह दिन भी कुछ भी कर सकते हो। सिर्फ जो है हम लोग अपनी तरफ से कुछ नया वस्त्र वगैरह श्रृंगार की चीज़ें सारी नहीं पहनते हैं अपनी तरफ से, बाकी कुछ भी कर सकते हैं। तो हमारे यहाँ डेली सफाई वगैरह खाली बृहस्पतिवार को जैसे है शनिवार को इस दिन ज़्यादा नहीं करते हैं, कभी-कभी अगर पड़ जाता है तो वो भी कर लेते हैं, लेकिन नियम रख के हर रोज़ नहीं करते हैं। तो चलते हैं तो उसकी भी सफाई कर देते हैं और फिर शाम को कुछ हल्का फुल्का बनाएंगे तो फिर बना लेंगे।
तो काफ़ी दिनों से यहाँ पर पुताई ऊपर से हमने नहीं किया था, तो हमने सोचा चलो आज ऊपर से ही पुताई कर देते हैं और नीचे भी। और चूल्हा जो न्यू बनाया था उसको अभी नहीं रखेंगे, क्योंकि यहाँ पर जो है डबल वाला चूल्हा रखने वाले हैं, तो डबल चूल्हा बना लेंगे, दो एक ही में चूल्हा बनाएंगे ताकि जो है ठंडी में अब हमको आराम, एक चूल्हा काम नहीं करेगा, क्योंकि पानी भी गर्म करना होता है सुबह सुबह, तो इस वजह से डबल वाला चूल्हा बनाएंगे तो तभी उसको रखेंगे। और वो जो सिंगल वाला चूल्हा हमने बनाया है उसको सोच रहे हैं छत पे जब मिट्टी लग जाएगी तो छत पे रख लेंगे, तो ठंडी में वहीं पर बनाएंगे, कुछ यहाँ भी बन जाएगा कुछ वहाँ भी, तो जहाँ जैसा कर पाएंगे तो फिर करते रहेंगे। और हमने किचन साफ़ कर दिया था, फिर आ गए हैं यहाँ बाहर, तो यहाँ पर भी झाड़ू लगा लेते हैं, क्योंकि यहाँ आप जो है छोटी पड़िया को बांधा जाता है तो फिर वो बहुत ज़्यादा उछल कूद के इधर उधर बहुत ज़्यादा अब घर की लिपाई पुताई बहुत ही ज़्यादा करने वाला आ गया है, लेकिन थोड़ा सा काम कम हो जाए उसके बाद में फिर शुरू करते हैं लिपना, क्योंकि अंदर भी बांधी जाती हैं तो छः सात दिन के लिए जब तक उनकी नाभि नहीं गिर जाती है तो अंदर ही बांधी जाएंगी, क्योंकि बाहर कुत्तों का डर लगा रहता है। तो और जब दिन में बांधी जाती हैं तो देखे रहते हैं, मतलब घर पे ही रहते हैं, तो बार बार घर का आना जाना बाहर का लगा ही रहता है, तो देख लेते हैं। तो यहाँ पर जो है आ गए हैं, ये बाल्टी हमने साफ़ कर दिया था और इसमें मिट्टी भिगोने आ गए हैं। इसको भिगो देंगे, तब तक जो है ये फूलेगी, तो दूसरा भी काम जो पड़ा होगा उसको कर लेंगे। और ये बाबू आ गए थे स्कूल से, तो जो है इनका भी और जो हम काम करेंगे तो उसी में लगे रहेंगे हमारे साथ। और जब तक बैठ के नहीं पढ़ाएंगे तो अपने मन से तो कभी-कभी मन होगा तो फिर पढ़ते हैं, नहीं तो कभी नहीं। अगर मन हुआ तो फिर अगर कहेंगे बाबू होमवर्क अपना कर लो जब तक हम काम कर रहे हैं, तो फिर नहीं सुनेंगे, फिर हमें हमें को बैठ के कराना पड़ता है। तो चल रहे हैं, इसको रख देते हैं। और फिर हमने कपड़े पड़े थे तो उनको धुल लिया था, और धुलने के बाद में फिर तब तक बस थोड़ी देर में पतले छोटे-छोटे टुकड़ों में करके डाला था, तो ये सूख गई थी। और ऊपर देखिए किस तरीके से काला काला दिख रहा है ये धुआं, और चाहे जितना पुताई इसकी करें ये यहाँ से जाने वाला नहीं है, क्योंकि पुताई करने के बाद में फिर से ये ऊपर निकल के आ जाता है। तो फिर इसको ऐसे ही पुताई कर देते हैं। अभी तो नहीं दिखेगा, लेकिन जब ये सूखेगा तो वही धुआं का जो है कलर आ जाता है।
Six seven eight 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 nine ten one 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 eleven one two twelve one three thirteen one one four one four fourteen.
और अंदर तो पुताई होती रहती है, ऊपर से भी पुताई करते रहते थे, लेकिन यहाँ पर जो है ये वाली बाहर वाली दीवार हमने जब से बारिश शुरू हुई है तो यहाँ पर हमने पुताई बिल्कुल नहीं किया है, क्योंकि ये आंगन के तरफ है तो बहुत जल्दी से यहाँ पर तुरंत पुताई करो, बारिश हुई ज़रा सी भी तो ये ख़राब हो जाती है। तो यहाँ पर जो है मिट्टी भी लगाने वाला था, लेकिन हमने कहा चलो अब थोड़ा सा टाइम है तो यहाँ पर पुताई ही केवल कर देते हैं और उसके बाद में फिर जो है छत पर से टाइम हमको जब मिलेगा, खाली होएंगे तो यहाँ पर भी मिट्टी लगा देंगे। और बरामदे में जहाँ पर वो पड़िया को बांधते हैं तो वहाँ पर जो है भी बहुत ज़्यादा मिट्टी नीचे लगाने वाला हो जाएगा बरामदे में, तो वहाँ पर भी लगाएंगे, लेकिन अभी नहीं, जब तक वो बांधी जाएंगी तब तक नहीं लगाएंगे। तो पुताई बस इतनी ही पुताई करेंगे। और जो है जहाँ पर गैस वगैरह रखी है तो उधर नहीं किया है, क्योंकि वहाँ साफ़ ही था और खाना भी बनता नहीं है, बस ऐसे ही तो साफ़ पड़ी थी पुताई जब कर दिया था तो वहाँ नहीं किया है, बाकी इधर सब कहीं कर दिया है। तो पुताई हमारी हो चुकी है और अब चलते हैं गोबर ले आते हैं। तो गोबर और जा रहे थे गोबर मिट्टी से पतली मिट्टी करके, दीप्ति राय बहन ने हमारी कहा था पतली मिट्टी गोबर और मिट्टी को मिलाकर बोरी से पुताई करिए तो जो लाइनिंग बन जाती वो हमें बहुत अच्छी लगती है, तो वही हम सोच रहे थे, लेकिन वहाँ देख खड़े होकर देख रहे थे तो बोरी वहीं पर पुताई करके रख देते हैं, तो मम्मी ने उसको फेंक दिया है। तो देख रहे थे नहीं मिला तो फिर हमने ऐसे ही लिपाई किया है, क्योंकि हमारे यहाँ और कोई बोरी नहीं है, बस वही जो है ये जो आलू वाली बोरी आती है उससे जो है ज़्यादा अच्छी लाइनिंग बन जाती हैं, तो उसी को देख रहे थे, लेकिन मम्मी से पूछा तो उन्होंने कहा हमने उसको फेंक दिया है। तो फिर हमने कहा अब फिर अब मंगाएंगे तो बहन आपकी इच्छा ज़रूर पूरी करेंगे। और भैंस की वजह से हम फंस गए थे तो आपके जो है मनपसंद व्लॉग नहीं बना पाए, लेकिन हम कोशिश करेंगे बहुत ही जल्द आपके मनपसंद का वीडियो लाएंगे। वैसे सभी लोगों का हम कहा करते ही हैं, लेकिन जैसे आप दोस्त हमारे इतने हो, कोई कहता है यानी कि लिपाई करने के लिए तो हर रोज़ जो है तो नहीं, लेकिन कोशिश करते हैं आप सभी लोगों के मन के व्लॉग बनाने की। तो यहाँ पर पुताई हमारी हो चुकी है और अब कर लेते हैं लिपाई। तो गोबर हमने केवल गोबर लिया है और इसमें आज लाल मिट्टी नहीं डाली है, क्योंकि लाल मिट्टी थी नहीं। फिर हमने कहा चलो ऐसे ही लिपाई कर देते हैं, कभी-कभी सिंपल। और ये भी कलर बहुत ही प्यारा लगता है, ऐसी बात नहीं सिर्फ लाल ही रंग डालो तो अच्छा लगेगा, ये भी बहुत ही अच्छा लगता है। तो कर लेते हैं लिपाई। तो दोस्तों आप लोग हमारा वीडियो देखने के लिए इतना टाइम निकालते हैं, उसके लिए बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। और वीडियो ज़रा सा भी पसंद आ जाए तो सभी लोग लाइक ज़रूर कर देना।
क्योंकि कुछ दोस्त हमारे भूल जाते हैं लाइक करना और कुछ दोस्त तो हमारे पहले ही कर देते हैं, क्योंकि हम सभी लोगों को नहीं कहेंगे, जो लोग नहीं करते हैं उनसे मैं बार बार कहती हूँ कि प्लीज़ आप लोग लाइक भी कर दिया करें और हो सका करे तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर भी कर दिया करें, ताकि दोस्तों थोड़ा सा मेरा भी सपोर्ट हो सके। आप लोगों के ही भरोसे हैं, क्योंकि आप लोगों के बिना तो कुछ नहीं होने वाला है। मेहनत चाहे जितनी ही करें और जो भी कमी हुआ करे वो भी बोल दिया करें कि मतलब, और जैसा भी देखना आप लोग चाहें वो भी बता दिया करें। कोशिश करेंगे वैसे आप लोगों के मनपसंद के ही ब्लॉग बनाने की हमेशा कोशिश करते रहते हैं। तो हमारी लिपाई भी लगभग में हो चुकी है, थोड़ा सा रह गया है और इसको भी लिपाई कर लेते हैं। तो लिपाई हो चुकी है और बाहर डाल देंगे ये गोबर, और वैसे तो हमारे यहाँ इसको लीजी बोलते हैं। तो दोस्तों आज का कैसा लगा व्लॉग, आशा करती हूँ आप लोगों को बहुत पसंद आया होगा। और छत पे मिट्टी नहीं लगाया है क्योंकि बादल बहुत ज़्यादा थे, और ये देखिए ये भी आ गए हैं। और उसके बाद में अब लिपाई पुताई हमारी हो चुकी है, तो किचन हमारी बहुत सुंदर लगने लगी है। और ये देखिए कलर, ये भी कितना प्यारा लग रहा है, सूखने पर और खिल के आ जाता है। तो रसोई हमारी साफ़ हो चुकी है, क्लीन हो चुकी है। और अब चलते हैं, यहाँ नमक जो सूख गया था इसको करके रख देंगे, उसके बना उसके बाद जो है बनाएंगे खाना। और फिर आ गए थे यहाँ पर, तो इनको थोड़ा सा काम था तो ये चले गए थे बाहर काम से। और ये देखिए इधर ये इस तरीके से कुछ नौटंकी करती हैं इनको सभी लोग। और जो है अंकित देवर हमारे जो हैं उधर दूसरी साइड से लगा रहे हैं, क्योंकि इधर जो है जिधर से लगाया जाता है यानी ये धार निकाली जाती है, तो ये जो है इधर से नहीं लगाने दे रही थी, तो वो उल्टा इधर से भी उधर से भी और इधर उधर हम ये चोकर लेकर के डलिया लेकर के खड़े हैं, तो इनको चोकर दे रहे हैं और मम्मी सहला रही हैं ताकि ये खड़ी रहें। तो अभी कुछ इसी तरीके से करेंगी, तो इसी वजह से वीडियो नहीं ज़्यादा शूट करते हैं, क्योंकि इनको बाबू भी इधर उधर करते रहते हैं तो ज़्यादा ध्यान ना दो तो फिर कैमरा गिराने का डर रहता है। तो ये देखिए इनको इस तरीके से कुछ करना पड़ता है। तो दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा, आशा करती हूँ आप लोगों को बहुत पसंद आया होगा। इसी के साथ वीडियो को करेंगे समाप्त। वीडियो ज़रा सा भी पसंद आ गया हो तो प्लीज़ जाते जाते एक लाइक ज़रूर कर देना, जो भी भाई बहनों ने हमारे नहीं किया है। और मिलते हैं एक अच्छे से ब्लॉग के साथ। और दोस्तों एक बार जाते जाते फिर से कह रही हूँ, प्लीज़ अगर हो सका करे तो शेयर भी कर दिया करे ज़्यादा से ज़्यादा। तो दोस्तों मिलते हैं एक अच्छे से ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार दोस्तों।